असलाम अरेक्म आपके लिए नहीं डिवाइस नहीं मूबाइल क्योंकि पाक्सान की मार्केट में लाउंच होने वाला है 20 अपरेल को आपके लिए एफ-7 का पहला लुक पाक्सान में की पहला साज यूट्यूब चैनल होगा जो आपको एफ-7 आज दिखाएगा तो दोस्तों अगर ये मेरे वीडियो पसंद दिए लाइक और शेयर जरूर कीजेगा और मेरे चैनल पर नहीं अट्रेनों को सब्स्राइब करना मत भूलीगा साथ ही नोटिफिकेशन बेल आगर को प्रेस कीजिएगा ताके इन फ्यूचर आपको इस तरह के बहुत सारे डिव्यूज अन इस पर व्यूज दिस्प्लेय में नाइटी इंटू नाइन की रिश्व मिलेगा तैनेटी बाइटी बाइटी के आपको पिक्जल देखने को मिलेंगे इसका जो पीपी होगा वहोगा 409 का यह दोस्तों इसके अंदर अपो ने बहुत सारी चेंजिस की है इसके अंदर AI का फ 2018 में ट्रेंट चल रहा है रियर स्टाइट पर डूल कैमरे का लेकिन अभी भी सिंगल कैमरे पर खड़ा है प्राइस देखा जाए तो काफी महंगा फोन है लेकिन अगर हाडवेर वाइस देखा जाए तो पहला एसा ओपो का फोन हारा है जिसके अंदर मीडिया टेक का हिलिय आइफोन एक्स की तरह मिलने वाला है काफी हद तक बहतर इंप्रूवमेंट है लेकिन एस कंपेर टू वी वी नाइन अभी रिसनली वी नाइन भी आया मार्केट में फुल वी डिस्प्ले में आगा है अगर बिल्ड कॉलिटी की बात करूँगा तो ओपो के अंदर मुझे वी नाइन से बहुत बैतर मिली लेकिन यह दूसरी ऐसी कंपनी है वर्ल्डवाइट वीव और ओपो दोनों ही एक प्लेटफॉर्म पर चल रहे होते हैं यह आइफोन को काफी हद तक कॉपी कर रहे होते हैं इनके अदर आप आप अपरेटिंग सिस्टम को देखेंगे तो आ दिस्प्ले काफी बढ़ा है 6.23 इंची इसका स्क्रीन होगा और रियर साइट पर आपको ग्लॉसी बैक देखने को मिलेगी जो के बहुत कूल लुक देती है वेवी नाइन की बिल्क्वाल्टी की बात करेंगे तो इसके अंदर आपको वेट काफी कम मिलता है उसके अंदर आपको देखने को मिलेगा 165 ग्राम का रियर साइट पर आपको फिंगर पिन लॉक्ट देखने को मिलेगा LED फ्लैस देखने को मिलेगी साइट काफी कूल बनाई गई है काफी हग तक फ्रंट कॉपी किया गया iPhone X का और रियर साइट कॉपी की गई है Xperia के फॉन्स की जियां की वीडियो इस पर हमने बात की F7 को लेके उपो के जो 28 अपरल को पक्सान में अवेलेबल हो जाएगा अगर आप तो लेना चाह रहे हैं तो जरूर वेट कीजेगा लेकिन इस बचेट में और भी डिवाइस हैं उनको रिव्यू कर लीजेगा उसके बाद डिसे लिजिए आ अगली वीडियो तक के लिए मुझे इजास देजिए अल्ला हाफिस